तो हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? बढ़िया सब। तो प्यारे बच्चों, हम लास्ट टर्म पे क्या पढ़ रहे थे? Vector Analysis पढ़ रहा था। और Vector Analysis में मैंने कहाँ तक पहुँच गया था? Triangle rule of vector addition तक पहुँच गया था। मतलब triangle rule of vector addition पढ़ाना था। मतलब कहने का मतलब वेक्टर्स के बारे में जो तमाम जानकारियाँ थी उसको मैंने अर्जित कर लिया था। अब वेक्टर्स, अगर कई वेक्टर्स दिए गए हों तो उनको ऐड कैसे किया जाएगा वो पढ़ने के लिए हम लोग चल रहे हैं। समझ पाए कि नहीं? ठीक है ना। अब इसी तरीके से पहले Vector addition पढ़ेंगे, फिर उसके बाद वेक्टर का सब्ट्रैक्शंस पढ़ेंगे, फिर वेक्टर्स का क्या मल्टीप्लिकेशन पढ़ेंगे, ठीक है ना। आ, फिर एक और बचता है क्या, वेक्टर का डिवीज़न, तो वो होता नहीं है तो उसको पढ़ेंगे ही नहीं, ठीक है ना। उसको भी देखेंगे, समझेंगे कि क्यों नहीं होता, होता है क्या होता, वो सब देखेंगे वहाँ पर, ठीक। देखो यहाँ पे जैसे मैंने लास्ट टर्म पर बिल्कुल क्या पढ़ा के निकला था कि जैसे if to vectors, कोई दो वेक्टर्स क्या दिए, दिए गए हो मान लो, ठीक है ना। और लास्ट टर्म पे मैंने ये सब सीख लिया था कि वेक्टर्स को कैसे पैरेलली शिफ्ट किया जाता है, वेक्टर्स को क्या कहते हैं, किस तरीके से ऐड किया जाता है, वेक्टर्स के बीच का एंगल कितना होता है, ये सब मैंने लास्ट टर्म पे जो है वो बता रखा है, ठीक है ना प्यारे बच्चों। तो उसको क्या कहते हैं, आप जा कर के एक बार देख लेना लास्ट टर्म को बहुत अच्छे से, तब आज बहुत बेहतरीन आपको समझ में आएगा, ठीक। तो बच्चों थोड़ा सा बात करते हुए आज हम vector rule of triangle, triangle rule of vector addition पे बातें करेंगे, समझ गए। तो बच्चों मैंने कहा, हाँ ये बता रहा था <clears throat> कि if to vectors means अगर दो वेक्टर आपको दिए गए हों, वेक्टर मतलब सदिश, दो सदिश आपको दिए गए हों तो उसको ऐड कैसे करोगे, उसका रिजल्टेंट कैसे बताओगे, ये आपको पता कैसे चलेगा, उसी चीज़ को आज सीखने चले हैं। और मैंने इस बात को किया था कि ज-, जो कहते हैं बच्चों, अगर नॉर्मल मैथमेटिक्स हो, अगर स्केलर क्वांटिटी आपको दी गई हो, तो बच्चों उसको नॉर्मल मैथमेटिक्स के अंदर हम लोग क्या करते हैं, ऐड करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, डिवाइड करते हैं, समझ पाए कि नहीं, मल्टीप्लिकेशन करते हैं, ठीक है ना। बट वो अगर वेक-, कोई क्या कहते हैं वेक्टर्स क्वांटिटी दी गई हो तो उसको हम लोग नॉर्मल मैथमेटिक्स के अन-, अंडर में नहीं ऐड कर सकते, सब्ट्रैक्ट कर सकते, नहीं डिवाइड कर सकते हैं बच्चों, समझ पाए कि नहीं, ठीक। तो अब नॉर्मल मैथमेटिक्स के अंदर नहीं ऐड कर सकते तो करेंगे कैसे, ठीक है ना। तो वहाँ पे मैंने बताया था कि वेक्टर्स जो होता है वो ओबे करता है, फॉलो करता है ज्योमेट्री रूल को। किस रूल को? ज्योमेट्री रूल को या वेक्टर के रूल को, वेक्टर मैथमेटिक्स को फॉलो करता है, समझ पाया कि नहीं, या वेक्टर अलजेब्रा को फॉलो करता है, ठीक। तो वेक्टर अलजेब्रा में मैंने बेसिकली ज्योमेट्री रूल बताया था। तो जब ज्योमेट्री रूल बताया था उसमें क्या क्या बताया था, triangle rule बताया था, पॉलीगन बताया था, पैरेललोग्राम बताया था, ठीक।
तो बच्चों आज उन सबको पढ़ने का वक्त आ गया है कि तो अगर आपको दो या दो से अधिक वेक्टर्स जो भी दिए जाएं तो उनको जोड़ोगे कैसे आप, ठीक है ना। तो पहले जोड़ना सीखेंगे, फिर घटाना सीखेंगे, फिर गुणा करना सीखेंगे, ठीक। तो आप हेडिंग बनाओ एडिशन ऑफ वेक्टर। हेडिंग क्या बनाना है बच्चों? एडिशन ऑफ वेक्टर, सदिशों का जोड़, ठीक, एडिशन ऑफ वेक्टर। तो यहाँ पे समझाता हूँ बच्चों, फिर आगे चलता हूँ। बता रहा था मैं कि अगर आपके पास में दो वेक्टर्स दिए गए हों, कैसे, अगर इस तरीके से ऐसे दिए गए हों, ठीक है ना, इस तरीके से आपको दिए गए हों वेक्टर, तो इसका रिजल्टेंट कैसे बताओगे। मान लिया वेक्टर देन ये ए है बच्चों, ये वेक्टर बी है, तो इसका रिजल्टेंट कैसे बताओगे? तो इसका रिजल्टेंट बच्चों हम लोग थर्ड साइड से देते हैं। कैसे देते हैं बच्चों? थर्ड साइड से। और इस, इसी का नाम क्या दिया था मैंने? वेक्टर आर। इसका क्या कहते हैं, वैल्यू कितना हो जाएगी बच्चों? ए प्लस बी, बोले तो vector A and vector B, ठीक। समझ पाए कि नहीं? ऐसे ही लास्ट टर्म पे सीख रहा था मैंने, दो तीन करके दिखाया था कि किस तरीके से ऐड किए जाते हैं, ठीक। तो बच्चों ये मैंने सीख रहा था। अब इसमें ध्यान से देखो तो ट्रायंगल जैसा नहीं लग रहा है ये। अरे ट्रायंगल जैसा क्या नहीं लग रहा, ट्रायंगल ही तो है, समझ पाए कि नहीं? ट्रायंगल ही है भैया। ये ट्रायंगल में थर्ड साइड से होते हैं, थर्ड इसमें भी देख लो, इसमें भी तीन क्या कहते हैं साइड हैं। आ, इसमें आ, क्या कहते हैं ट्रायंगल में थ्री क्या होते हैं, एंगल होते हैं, इसमें भी थ्री एंगल्स हैं, है कि नहीं, है ना। तो हमारा हुआ क्या बच्चा, ये हुआ क्या, ये ट्रायंगल ही हुआ ना। तो बेसिकली अगर आपको टू वेक्टर्स दिए गए हों, ठीक है ना, टू वेक्टर्स दिए गए हों और उसका रिजल्टेंट पूछ लो, पूछ लिया जाए ना, तो उसी तरीके से समझो जो दो वेक्टर्स दिए गए हों, दिए गए हैं वो ट्रायंगल के टू साइड्स दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? ट्रायंगल के दो भुजाएं दी गई। साइड्स मतलब भुजा है ना, तो ट्रायंगल मतलब त्रिभुज, मतलब है कि त्रिभुज के दो भुजाएं दी गई हैं, आपको तीसरी भुजा अगर आपको निकालना आता है, बनाना आता है, तो आप आंसर बता सकते हो। समझ गए कि नहीं? इसीलिए मैंने बोला था कि obey law of geometry law, समझ गए कि नहीं? तो बच्चों इसका क्या कहते हैं हमारा थर्ड साइड्स अगर आपको निकालना आती है ट्रायंगल्स की, तो आप बड़े आराम के साथ में इसका आंसर दे सकते हो। नहीं भी आती चिंता नहीं करना ना, अपन है अभी, ठीक। तो बच्चों हम इसकी डेफिनेशन लिखते हुए आगे चलेंगे। क्या लिखेंगे हम लोग? पहले हमने क्या लिखा है बच्चों, हेडिंग क्या बनाया हो, एडिशंस, एडिशन ऑफ वेक्टर, ठीक है ना। एडिशन ऑफ वेक्टर अगर हेडिंग बनाया हो तो उसमें पहला नंबर लिखना, पहला नंबर लिखना triangle rule of triangle rule of vector addition.
Triangle rule of vector addition, ठीक है ना प्यारे बच्चों। ठीक, आओ समझते हैं triangle rule क्या होता है vector addition का। ठीक, तो बच्चों देखो, अगर आपको वही बात जो बोला हूँ अभी अभी समझाया हूँ, बस उसी बात को लिख देनी है, बात खत्म। अब आप अपने लैंग्वेज में भी उसको लिख सकते हो या जो हम लिखने जा रहे हो उसको भी लिख सकते हो, कोई इसमें डाउट्स नहीं है ना। डेफिनेशन में क्या है, अपने आप से भी बना सकते हो। ठीक, तो बच्चों हम क्या लिखेंगे, if two sides are given, ठीक है ना बच्चों, क्या अगर दो साइड्स आपको दी गई हो या रिप्रेजेंट की गई हो, ठीक है ना, कैसे देखो, देखो बच्चों लिखने चल रहा हूँ, इफ, if to side, या ऐसे लिखता हूँ बच्चों, थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें, ठीक। If two vector V C होता है बच्चों, ये सी ख्याल रहे, हम तो लिख देंगे, क्या पता आप डाउट में आ जाओ। If two vectors are represent, two if two vectors are representing two sides of triangle, क्या बच्चा, two, two sides, two side of triangle, समझ गए कि नहीं, क्या मैंने लिखा कि if two vectors, कोई अगर दो सदिश त्रिभुज की दो भुजा को प्रदर्शित कर रहे हो, ठीक, तब आगे देखो क्या करता हूँ, एक एक बात बहुत कायदे से समझा के चलूँगा बच्चा, क्योंकि यही हमारा क्या है, पूरी मैकेनिक्स की रीड होने वाली है, समझ पाए कि नहीं। ठीक, तो मैंने लिखा बच्चों, if two vectors are representing two sides of a triangle, ठीक ना, सच that, such that, अब देखना है यहाँ पर, इसके लिए एक कंडीशन, कंडीशन क्या है वही समझना है, सच that, ठीक है ना, देखो हेड ऑफ फर्स्ट वेक्टर, ठीक, ये बच्चों पहली वेक्टर की हेड है और यहाँ पर ये क्या है बच्चों, टेल है सेकेंड वेक्टर की, ठीक है ना। तो हमको क्या लिखना है, head of first vector, head of first vector, first vector coincide, क्या बच्चों, coincide, head of first vector coincide मतलब जुड़ी हुई हो, ऑफ कॉन्साइड, कॉन्साइड जुड़ी हुई हो, समझ पाए कि नहीं, विथ, विथ किसके साथ बच्चों, tail of second vector, tail of vector tail of second vector. मैंने इतनी इस बात लिख दी, ठीक है ना। इफ टू, अभी ये पूरा नहीं हुआ है, if two vector are representing two side of triangle, ठीक, such that head of first vector, head of first vector मतलब पहले वेक्टर का खोपड़ी दूसरे वेक्टर के पूंछ के साथ अगर बंधा हो तो उसका रिजल्टेंट हम तीसरे वेक्टर से देते हैं, जो थर्ड साइड ऑफ क्या कहते हैं ट्रायंगल है, उस थर्ड साइड से देते हैं। और उसके लिए भी कंडीशन क्या है कि थर्ड साइड जो होती है बच्चों वो फर्स्ट वेक्टर के टेल से और तो जो थर्ड वेक्टर, वेक्टर है बच्चों उसके टेल दोनों साथ में जुड़ी होती हैं, जुड़ी, जुड़ी होनी चाहिए, ठीक। तो उसी बात को लिखना है, ठीक है ना। मैंने क्या लिख दिया कि second, uh, coincide with tail of first vector, ठीक है ना, टेल ऑफ फर्स्ट वेक्टर। अब देखना, sorry, tail of second vector, ठीक है ना। तो अब आगे देखना, then there, then there, then there, अब देखना जो रिजल्टेंट हमको देख देना है, ठीक, resultant, resultant are given, are given by the, by the, ठीक। अब बाय the कहाँ से बच्चों, फर्स्ट साइड, फर्स्ट वेक्टर की टेल से, कहाँ से, फर्स्ट वेक्टर की टेल से, ठीक। और जो थर्ड वेक्टर का टेल है वो दोनों, दोनों क्या होना चाहिए बच्चों, कौन साइड होना चाहिए। यही बात हमको क्या करनी है, लिखनी, इस बात पे जो देख रहे हो वही लिखनी है, ठीक है ना। तो मैंने क्या लिखा कि then their resultant given by third, given by, हाँ गिवन बाय क्या लिखना है, थर्ड साइड ऑफ ट्रायंगल। क्या लिखोगे बच्चों, third side of triangle, third side of triangle, third side of triangle from first tail to third tail, ठीक है ना। क्या लिखोगे बच्चों, first, first from tail of, tail of first vector. दिखाई दे रहा है ना बच्चों, नहीं दिखाई दिया गया, बोल रहा हूं लिख लेना। First vector, tail of first vector and, या टू लिख सकते हो, to head, head of second vector, ठीक, ये हो गया, समझ पाए कि नहीं? बोलो, कोई दिक्कत हो तो बताओ अभी। ठीक, हमने क्या बोला उसको समझो, बहुत कायदे से समझना है जो बात को बोला है मैंने, कि अगर triangle rule हम पढ़ने चल रहे हैं एडिशन के लिए, ठीक है ना, if two vectors are representing two side of triangle, अगर दो वेक्टर दो साइड्स प्रेजेंट कर रहे हैं किसके, ट्रायंगल के, तो such that head of first vector coincide with coincide with tail of second vector, then their resultant are given by third side of third side of third side from first vector of third side from tail of first vector to head of second vector. समझ पाए कि नहीं? मतलब कि पहले वेक्टर के टेल से और जो थर्ड साइड है वो क्या कहते हैं दूसरे वेक्टर की हेड से बंधी होनी चाहिए। ठीक, अगर ऐसा है तो आप इस तरीके से आप लॉ को फॉलो करोगे। ठीक, तो इस इतना लिखना बच्चों, फिर उसके बाद ये हमारा डायग्राम बनेगा। ठीक है ना, ये मान लिया वेक्टर ये है, फिर ये वेक्टर बी है, तो इसका रिजल्टेंट अगर हमको बताना हो तो कैसे बताओगे, आ, क्या कहते हैं थर्ड साइड ऑफ ट्रायंगल से, ठीक है ना, जो कि क्या किस तरीके से बंधा होना चाहिए, फर्स्ट वेक्टर के टेल से, और क्या कहते हैं उसका हेड जो हो, होगी बच्चों वो सेकंड वेक्टर के हेड के साथ में बंधी होनी चाहिए। ठीक है ना, तो अगर बात को समझ गए हो तो इतनी सी बात से लिखना था, फिर बताओ अगर लिख लिए हो, अब बगल हो जा रहा हूँ बच्चों, लिख लो अच्छे से, फिर क्या कहते हैं आगे चलते हैं। ठीक है ना, हो गया बच्चों, बोलो हो गया क्या? अगर हो गया हो तो थोड़ा सा एक आध क्वेश्चन कर करके समझते हैं और बातों को, फिर आगे चलते हैं। ठीक, हमने क्या किया बच्चों, triangle rule पढ़ लिया है, ठीक है ना, triangle rule पढ़ लिया। अब समझते हैं एक क्वेश्चन को, क्वेश्चन के माध्यम से चीज़ों को समझते हैं। ठीक, जैसे एक व्यक्ति है वो चार मीटर नॉर्थ के डायरेक्शन में चलता है, एक मैन है, एक आदमी है, चार मीटर नॉर्थ की डायरेक्शन में चलता है, चार मीटर वहीं से ईस्ट डायरेक्शन में चलता है, then resultant बताना है इसका। ठीक है ना, तो उसी क्वेश्चन को लिखने चल रहा हूँ, आप यहाँ पे देखो। ठीक, लिखता हूँ क्वेश्चन बच्चों, ए मैन, देखो ये क्या कर रहा हूँ, moves, moves from, moves four metre, four metre in north, in north, two and 4 meter in east, in east direction. ठीक, then resultant, find the resultant. ठीक है ना बच्चों, एक क्वेश्चन लिखा है मैंने, क्वेश्चन क्या है उसको पढ़ के सुनाता हूँ आप लोगों को। A man moves 4 meter in north direction and 4 meter in east direction, then find out its uh, its क्या कहते हैं रिजल्टेंट। ठीक, तो इसका सोल्यूशन बनाता हूँ, आप लोग बच्चों देखो कायदे से। बोल रहा कि, बोल रहा है सवाल में कि एक व्यक्ति है जो 4 मीटर नॉर्थ डायरेक्शन में चलता है, किधर, 4 मीटर, मीटर नॉर्थ डायरेक्शन में। ठीक, फिर नॉर्थ से क्या कहते हैं बच्चों, 4 ही मीटर किधर चलता है, ईस्ट डायरेक्शन। ठीक, बोल रहा है then find out the resultant. बच्चों रिजल्टेंट इस, इसमें कुछ ऐसा है क्या जो बवाल दिख रही हो? ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों, है ना, समझ पाए कि नहीं? यही रिजल्टेंट होगा क्योंकि दो साइड्स प्रेजेंट कर रही है किसको, ट्रायंगल को, तो थर्ड साइड इस तरीके से होगी। और आप जानते हो 4 मीटर 4 मीटर सेम है 90 डिग्री, तो ये कितने पर हो जाएगा, 45 डिग्री। समझ पाए कि नहीं? तो बस हो गया। अब इसका आंसर निकाल पाओगे कि नहीं? अरे यार लगा दो पाइथागोरस, ठीक है ना, लगाओगे पाइथागोरस कितना आएगा, 4√2 मीटर। कितना बच्चों, 4√2 मीटर। समझ पाए कि नहीं? अच्छा कुछ लोग कल तक समझेंगे, सही है कि नहीं? हमें पाइथागोरस थ्योरम नहीं आ रहा क्या? इसका स्क्वायर धन इसका स्क्वायर इक्वल टू इसका स्क्वायर, समझ गए? इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर इक्वल टू इसका स्क्वायर। क्या बोल दिया? बोला मैंने लेंथ का इस ओल परपेंडिकुलर का स्क्वायर बेस का स्क्वायर इक्वल टू क्या, हाइपोथेनस का स्क्वायर, ठीक है ना। मतलब कहने का मतलब ऐसे समझो, perpendicular square plus base square equal to hypotenuse square square. जब यही स्क्वायर इस तरफ करोगे ना, ये वाला स्क्वायर, तो इधर क्या लग जाता है, रूट, इधर से हट जाता है, ठीक है ना। तो जब इसको सॉल्व करोगे तो फोर रूट टू मीटर आएगा फाइनली, ठीक। <clears throat> अभी मेरी डाटा कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि मैंने डायरेक्शन नहीं बताया, क्योंकि वेक्टर पढ़ रहे डायरेक्शन ना बताएँ ऐसा हो नहीं सकता, ठीक है ना। तो डायरेक्शन आपको क्या करना पड़ेगा बच्चा, बताना पड़ेगा। तो देख के बताओ डायरेक्शन क्या, कौन सा डायरेक्शन है, ठीक ना। अच्छा पहले जो लिखे हो उसको क्या, पहले जो निकाले हो उसको लिख दो, ठीक है ना। क्या लिखना है, रिजल्टेंट, resultant displacement क्या आया बच्चों, four root two metre. In, in किधर, देखो ये east direction, oh sorry north direction बच्चों, ये ईस्ट डायरेक्शन है, तो बताओ कौन सा डायरेक्शन आएगा, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन, समझ गए कि नहीं। अब बताओ, अब ये हमारा हो गया डायरेक्शन, ये सारा डाटा कंप्लीट हो गया। अब मैं एक बात पूछ रहा हूँ बच्चों, आप बताओ कि जैसे मान लिया क्या वेक्टर आर था, ये, ये वाला वेक्टर, ठीक है ना, वेक्टर आर कैसे निकाले हो गया, vector A plus vector B है कि नहीं, बोलो, ठीक। तो बताओ बच्चों, अगर हम वेक्टर आर का मैग्नीट्यूड जो होगा ऐसे अगर बोले, ठीक, या यू समझो ऐसे ही रहने देते हैं इसको, equal to vector A modulus plus vector B modulus, मतलब मैग्नीट्यूड, दोनों का मैग्नीट्यूड अगर ऐड करेंगे तो आर वेक्टर के इक्वल आएगा क्या? नहीं समझ में आया क्या, क्या बोल दिया बच्चों? ये, ये कौन सा लॉ है, वेक्टर लॉ। ये तो नॉर्मल मैथमेटिक्स ना, क्योंकि ये मैथ, ये क्या है, मैग्नीट्यूड है, ये भी क्या है, मैग्नीट्यूड है, मॉड लग जाए मतलब मैग्नीट्यूड। तो बताओ अगर मैग्नीट्यूड, दो मैग्नीट्यूड को ऐड करोगे तो ये रिजल्टेंट के इक्वल होगा क्या, होगा क्या बच्चों? अबे नहीं होगा, समझ पाए कि नहीं? क्या लिखोगे, नहीं होगा। कैसे बताओ, अगर इसका मैग्नीट्यूड, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड अगर ऐड करोगे, मान लिया ये वेक्टर ए है तो इसका मैग्नीट्यूड कितना, फोर मीटर, ठीक, और वेक्टर बी का क्या, मान लिया ये बी वेक्टर था तो इसका मैग्नीट्यूड, इसका मैग्नीट्यूड कितना था, फोर मीटर। अब दोनों को ऐड करोगे तो फिर जो हमारा रिजल्टेंट है उसके बराबर आएगा क्या? कभी नहीं आएगा भैया, क्योंकि four plus four equal to eight यहाँ होगा क्या, क्योंकि यहाँ पर कितना है, फोर रूट टू मीटर आया, समझ पाए? तो ये नॉट इक्वल होगा, समझ पाए कि नहीं? हमने क्या देखा, क्या देखा हमने, कोई बता सकता है कि Vector addition और नॉर्मल मैथमेटिक्स जो होती है दोनों अलग-अलग होता है, ठीक है ना, दोनों कभी इक्वल नहीं होगा। तो बच्चों अगर बातें समझ में आई हो तो इसको बना लो। तो एक क्वेश्चन और बनाता हूँ, देखना है उस क्वेश्चन कितना तगड़ा क्वेश्चन होने वाला, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, करने के बाद ना मज़ा आ जाएगी यार, ठीक। तो आप I hope question लिख लिए होगे आप लोग, क्वेश्चन मतलब क्या कहते हैं, इसको सोल्यूशन बनाते रहो, हम क्वेश्चन अरेंज करके आगे चलते हैं, ठीक। लिखता हूँ अगला क्वेश्चन, क्या लिखता हूँ क्वेश्चन, देखो बच्चों क्वेश्चन इतना अच्छा क्वेश्चन है, ठीक। बोल रहा है क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो यहाँ पे, बोल रहा है बच्चों कि in which option are correct, in which option are correct. नीचे चार ऑप्शन दूंगा बच्चों, जो क्या कौन उनमें से सही है। आगे अभी सवाल पूरा नहीं हुआ, आगे बोल रहा है इज, इज, ठीक, आगे देखो इज क्या कर रहा हो बच्चों, फॉलो कर रहा हो। देखो ऐसे देखो, both, both A vector plus B vector is equal to C vector and A vector plus B vector का मॉडल, मॉड मतलब magnitude is equal to C vector, ठीक। ये बोल रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन बोल रहा है बच्चों कि vector A plus B C को प्रदर्शित कर रहा हो, ठीक, और mod of A vector and mod of B vector equal to C vector C को प्रदर्शित कर रहा हो। मतलब ये जो यहाँ पे रूल लिखा गया है ना, ये दोनों और एक ही ऑप्शन बताना है जो दोनों को क्या करता हो, फॉलो करता हो, ठीक है ना, जो दोनों रूल को फॉलो करता है उसी को आपको ऑप्शन बताना है, ठीक। तो इसको डिलीट करता हूँ बच्चों, फिर ऑप्शन बनाता हूँ, फिर इसको समझाता हूँ। पहला ऑप्शन देखो बच्चों, पहला ऑप्शन क्या है, मान लिया कोई वेक्टर ए है, ठीक, और ये वेक्टर क्या है, बी है, ठीक है ना, तो और वेक्टर सी ये है बच्चों, ये, ये वेक्टर सी है, ये वाला, ये पहला ऑप्शन है बच्चों। ऑप्शन दूसरा देखो, ठीक, दूसरा ऑप्शन है हमारे पास में, ये एक वेक्टर है, दूसरा ये वेक्टर है, तीसरा ये वेक्टर है, ठीक, ऐसा। और अब तीसरा ऑप्शन देखो बच्चों, मान लिया एक वेक्टर ये है, ये वेक्टर ए और ये वेक्टर बी है बच्चों, और सी वेक्टर ऐसे बनाया गया है, ठीक है ना, ये सी वेक्टर है, ठीक। चौथा देखो बच्चों, मान लिया मैंने ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है और सी वेक्टर इधर है, ये सी वेक्टर इधर, ए वेक्टर और ये बी वेक्टर। कौन सा सही होगा, कौन सा सही होगा आप लोगों को करके बहुत अच्छे से करना है, फिर बताना है इसमें कौन सा सही ऑप्शन है। देख के बताओ सवाल अच्छा है कि नहीं, बहुत दम दम खम है बच्चा सवाल में इसमें, ठीक।
तो अब आप लोग सोच रहे होगे भैया ये दोनों ऑप्शन बना दिए हैं, दोनों क्या कहते हैं triangle rule तो फॉलो कर नहीं रहा है। तो बच्चा वो हमारा सवाल है, जब हम आंसर बताएंगे ना तभी तुम समझ पाओगे, ठीक। तो I hope आप लगा रहे होगे या नहीं कर रहे होगे, मैं लगाता हूँ, आप देखो, क्योंकि आप लगा नहीं पाओगे, ये भी सही है, ठीक। क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको समझो, in which option is correct, ठीक है ना, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है जो कि बोथ ये रूल और दोनों, ये दोनों रूल क्या करता हो, फॉलो करता हो, ठीक, दोनों रूल फॉलो करता है। आओ चेक करते हैं ना, ऐसे हमको क्या पता, आओ चेक करते हैं। पहले वाले को देखते हैं, पहले वाले में पहला रूल, पहला रूल क्या है बच्चा, पहला रूल ये है कि vector A plus vector B equal to vector C होना चाहिए, ठीक है ना। तो बच्चों, बच्चों बताओ, इसमें देख के बताओ फॉलो है क्या, पहला रूल फॉलो है क्या? हाँ भैया फॉलो हो। कैसे? क्योंकि भैया ये जब वेक्टर सी की value vector A plus vector B ही तो बताओगे ना इस वेक्टर वाले की, समझ पाए कि नहीं, vector rule. But second rule देखो, सेकंड रूल क्या है, mod of vector A mod of vector B equal to C vector. भैया इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड कभी सी वेक्टर के इक्वल हो गया क्या? अभी जस्ट इसके पहले बोला था, दिखाया था मैंने, किया था, उसमें इक्वल नहीं आया था। मान लो इसका कितना है, थ्री मीटर है, ये मान लिया फोर मीटर है, तो क्या बच्चों इसके इक्वल आएगा? कभी नहीं आएगा, ठीक है ना, क्योंकि ये चार तीन सात हो जाएगा, लेकिन ये इसका साथ नहीं आएगा बच्चों, Vector addition से निकालोगे, ठीक। इसलिए सेकेंड रूल क्या करना है, क्या कर रहा है बच्चों, फॉलो नहीं कर रहा है हमारा, ठीक। अब आओ सेकेंड वाले ऑप्शन को देखते हैं, ठीक है ना। तो बच्चों देखो सेकेंड वाला ऑप्शन क्या कह रहा, इसमें तो कह रहा है अच्छा ये तो दोनों नहीं करेगा, ये दोनों रूल नहीं फॉलो करेगा। भैया वेक्टर का अपना एक रूल है, क्या रूल है कि अगर इस तरीके से चल रहा है, ये सारा चीज़ ऐसे चल रहा है, तो इसका ये इधर से चलेगा रिजल्टेंट। लेकिन इसमें देखो बच्चों, इसमें ऐसे रिजल्टेंट चला है, एक वेक्टर इधर फिर इधर फिर इधर ले लिया गया है। triangle rule में ऐसा नहीं होता। triangle rule क्या है उसको फिर से एक बार बताता हूँ। अगर वेक्टर ये ए है अगर और ये वेक्टर बी है, ठीक, तो ये तीसरा रिजल्टेंट यहाँ से ऐसे देते हो। इसमें देखो कैसे किया गया, पहले वेक्टर के ऐसे दिया जाना चाहिए ना बच्चों, जैसे ये दिया गया, लेकिन ये नहीं है, इसमें ऐसा नहीं ना बच्चों, बच्चों ना बच्चों ये पहला फॉलो करेगा और ना ही ये दूसरा रूल फॉलो करेगा, समझ पाए कि नहीं? तो वो तो उनकी कहानी ख़त्म। अब समझते हैं इसकी कहानी तीसरे वाले की, ठीक। तो बच्चों ये जो बनाया हूँ ना, ये तीसरा चौथा, ये एक ट्रायंगल ही है। अब सोच रहे हैं ये कब से ट्रायंगल हो गया? तो बच्चों वो ये इस तरीके का ट्रायंगल, मान लिया ये एक वेक्टर ये और ये एक वेक्टर ये ऐसा ऐसा, ठीक, फिर और इसको चिपकाते चिपकाते स्ट्रेट लाइन बना दिया मैंने, समझ गए कि नहीं, ठीक। तो ये वाला ट्रायंगल, तो मान लो बच्चों यहाँ पे दिया गया वेक्टर ए और वेक्टर बी, ठीक।
इसका सम क्या, इसके सम के इक्वल होगा क्या, देख के बताओ भैया। मान लिया ये चार मीटर है और ये भी चार मीटर है, तो बताओ बच्चों वेक्टर रूल के according A plus B vector, भैया ये आठ ही मीटर होगा ना ये, ठीक। और इस बार पहला रूल, अभी पहला रूल को देखा हूँ मैं, ठीक। अब सेकंड रूल को देखो भैया, पहला रूल तो फॉलो करेगा, सेकंड रूल देखो, मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर है magnitude of B vector C vector के इक्वल होगा क्या, सी वेक्टर की वैल्यू इतना आठ आई है, ठीक। तो ज़रा फिर से ऐड करके देखो, हाँ सही तो है भैया, सेकंड रूल भी क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है, क्योंकि चार और चार आठ मीटर, ठीक, मतलब हमारा ऑप्शन ये सही है, ठीक। अच्छा ज़रा इसको भी देख लेते हैं, इसका मतलब ये भी तो सही होना चाहिए, है कि नहीं, देख लेते हैं ना, देखने में क्या जाता है। तो बच्चों ये दो वेक्टर इस तरीके से रिप्रेजेंट किए गए हैं, ठीक है ना। और तीसरा वेक्टर देखो, इसकी डायरेक्शन उल्टी है, समझ पाए कि नहीं। तो बच्चों ये फर्स्ट लॉ जो है ना उसको फॉलो नहीं करेगा, लेकिन सेकंड लॉ को फॉलो करेगा। सेकंड लॉ लॉ क्या कहता है कि अगर ये चार मीटर, ये चार मीटर, तो बच्चों इसके लिए फर्स्ट लॉ के लिए, तो बच्चों फर्स्ट लॉ के लिए तो इसका जीरो हो जाएगा क्योंकि डायरेक्शन उल्टी है ना। लेकिन सेकंड रूल ये नहीं कहता, सेकंड रूल तो नॉर्मल से मैथमेटिक्स है बच्चों, नॉर्मल से मैथमेटिक्स अगर दोनों इक्वल है तो बात खत्म, ऊपर वाला आठ मीटर है, नीचे वाला भी आठ ही मीटर होगा, तो सेकंड लॉ फॉलो करेगा, लेकिन फर्स्ट लॉ फॉलो नहीं करेगा। सवाल हमारा कह रहा था कि ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो दोनों लॉ को फॉलो करता है, तो ऑप्शन नंबर सी, ठीक। तो I hope मज़ा आया होगा आप लोगों को करके। तो इस ऑप्शन को बढ़िया से क्वेश्चन को बनाया जाए, फिर हम और आगे चलते हैं, ठीक है ना। तो और आगे इसके बाद पॉलीगन रूल है, फिर उसके बाद पैरेललोग्राम है एडिशन में, बस यही तीन रूल है एडिशन में, ठीक है ना। पहला क्या है triangle rule, दूसरा पॉलीगन, फिर तीसरा क्या है पैरेललोग्राम, ठीक। तो अब इसके बाद पॉलीगन रूल समझने का समय है, तो इस पर क्वेश्चन वगैरह जो है वो उस पर भेज दिया गया, भी भेजा हूँ और भेज दूँगा, तो आप लगाना इस पर, जो नहीं आएगा तो वहाँ पे पूछना। फिर उसके बाद मैं जब पूरा पढ़ा ले जाऊँगा तो फिर क्वेश्चंस वगैरह ले लूँगा जो J double advance mains NEET वगैरह में आए हैं, सब सही हो जाएगा, ठीक। बच्चों लिख लिए क्या, बताओ लिख लिए क्या बच्चों?